कि राधे राधे दोस्तों आज मैं आपको जीरो नंबर के काना जी की सुन्दर सी ड्रेस बनाना सिखाऊंगी जो बहुत ही इजी है यह मैंने एक और जीरो नंबर ड्रेस बनाई थी तो चलो स्टार्ट करते हैं सबसे पहले हम 12 चेन बना लेंगे एक तू तीन चार पाँच छे साथ आठ नो दस ग्यारा बारा और वहां से पकड़के हम एक्ष्टा तीन चेन बनाएंगे तीन चेन बनाके जहां पर बारा चेन हुई थी वहां पर हम डबल क्रोशे बनाएंगे ऐसे ही हम सभी चेन में डबल क्रोशे बना लेंगे तो टूटल बारा डबल क्रोशे होंगे इन सभी चेन में हम बना लेते हैं अब हम तीन चेन बनाएंगे और टर्न करेंगे अब हम अगले स्टीच में डबल क्रोशे बनाएंगे अब हम यहां पर पहला डबल क्रोशे अब यहां हम हर चेन में दो दो डबल क्रोशे बनाएंगे एक दो ऐसे ही करके हम यह वाला पार्ट धूरा करेंगे आखरी में हम दो डबल क्रोशे बनाएंगे और जो चेन है उसके हम उपर एक डबल क्रोशे बनाएंगे तो यहां हमारे टोटल 24 इस्टिच हो गए और शुरू और आखरी में हम एक डबल क्रोशे बनाएंगे अब हम तीन चेन लेंगे और टर्न करेंगे अब यहां हम चोली की बहाँ बनाएंगे तो इसके लिए इस्टार्टिंग के चेन के साई टोटल तीन डबल टोटल चार डबल क्रोशे बनाएंगे यह चार डबल कुरूशा हमने बना लिया है और चार चेन हम इसकीप करेंगे और पांच वे में चेन में हम डालकर डबल कुरूशा बनाएंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ एक और डबल कुरूशा हम बनाएंगे और फिर चार इसकीप करके हम पांच वे में डबल कुरूशा बनाएंगे और यह साइड भी हम चार डबल कुरूशा बना लेंगे तो टोटल हमारी यहां पर 16 स्टीछ हो रहेगी देखे यहां पर भी डबल कुरूशा बना लेते हैं यह हमारा रूप कम्पलीट हो गये अब हम चोली को जोइन कर लेंगे देखिए जोइन कर लेते हैं थार्ड चेन में ग्रोशे डालकर स्लिप इस्टीज बना लेंगे यह हमारी चोली बन कर तैयार है इस चोली में हमने टोटल थी रोव बनाई तो चलो हम अब नीचे का पार्ट इस्टा बनाएंगे और नेक्षट चेन में डबल क्रोशा बनाएंगे पिर दो chain बनाएंगे फिर next chain में हम double crochet बनाएंगे फिर दो chain बनाएंगे हमको कुछ भी skip नहीं करना है back to back बनाना है अब next chain में हम double crochet बनाएंगे ऐसे ही करके हमको पूरा कंप्लीट करना है दो चेन नेश्ट चेन में हमको डबल क्रोश्या बनाना है ऐसे ही हम चारो साइट बना लेंगे पूरा कंप्लीट करेंगे दो तीन चेन बनाएंगे और खाली वाली स्पेस में हम तीन चेन का क्लस्टर बनाएंगे इसके लिए डबल क्रोश्या बनाएंगे एक बार क्रोश्य से बाहर निकालेंगे एक स्टिच क्रोश्य पर रखेंगे एसा तीन बार करकर एक क्लस्टर बनाएंगे दो चेन फिर एक बार से दो चेन करेंगे और इसे हम इसे रिपलेट करेंगे तीन चेन बनाएंगे और इसे ही करके हम पूरा राओं कंपलीट करें निकाल लेंगे अब आसे हमारा प्लस्टर बन जाएगा यह देखी मेरा रोगव से इसे मृब करेंगे अब हम सलिप इस्टीच से थर्ड चेन में जोइन कर लेंगे यह देखें अब हम चार चेन लेंगे तीन चार चेन लेके दो इसकिप करेंगे के थर्ड चेन में हम एक सिंगल क्रोशा बनाएंगे यह से में एक दो तीन चार चार चेन बनाएंगे और दो इसकिप करके थर्ड में सिंगल क्रोशा बनाएंगे यह मेरा सिंगल कुरूशा बनाएंगा एक तू थी चार चेन बनाके दो स्कीप करके थर्ड में सिंगल कुरूशा बनाएंगा ऐसे ही हम चारों तरफ बना लेंगे और हम पहले ही स्टीज में हम इसको जोइन कर लेंगे अब हम कलर चेंज करेंगे स्लिप पिश्टी से जोइन कर लेंगे सिंगल कुरूशे बनाएंगे और जो चार चेन बनाएंगे और पांच डबल कुरूशे बनाएंगे खाली स्पेस में दो तीन चार पांच टोटल छे डबल कुरूशे चेन के साथ ले लेंगे और सिंगल कुरूशे बनाएंगे जहां पर हमने सिंगल कुरूशे बनाएथा मही पर हम नीचे से कुरूशे डालके क्रोशे में धागा लेके सिंगल क्रोशे बनाएगे ऐसे ही हम फिन नेक्ट खाली स्पेस में छे डबल क्रोशे बनाएगे सोरी एक दो तीन चार पाच छे और एक सिंगल क्रोशे बनाएगे नीचे से क्रोशे डाल के ऐसे ही हम पूरा राउंड कंप्लीट करेंगे अब यहां हम चोली की फिनिशिंग देंगे इसके लिए हम थ्रेट अटेज करेंगे और स्लिप स्टी लगाएंगे अब हर स्टीज में दो-दो सिंगल क्रोशे बनाएगे कि दो-दो-दो-दो-दो-दो-दो और-पै हम दो चेन बनाएगे और गले में हर इस्टीश में एक-एक सिंगल क्रोशिय बनाएं अब हम चोली की फिनिशिंग देंगे हम उसको हाइट करेंगे देखें इस टाइप से हम इस्टीश में हम सुई डालेंगे खिच लेंगे दूसरे साइट से भी एसरी करेंगे और इस्टा धाग हम कट कर देंगे नीचे साइड में हम ऐसे ही हाइट करेंगे धर देंगे एक्स्टर थेड़ हम सब जगे से कट कर लेंगे एक ब्लीट हो गए है हमारे जीरो नमबर काना जी की ड्रेस इसके साथ मेचिंकी मैंने केप भी बनाई है जिसका वडियो में जल्दी ही डालूँगी आपको कोई भी क्वेरी है तो कमेंट कीजे थेंक्यू लाइक और सब्सक्राइब